WaqfBoard के दावे के अगेंस्ट में किसी न्यायालय में उसको न्यायालय में चुनौती ही नहीं दी जा सकती। अगर WaqfBoard ने किसी प्रॉपर्टी पर दावा कर दिया कि ये प्रॉपर्टी मेरी है, तो आप उसे किसी न्यायालय में इसके पहले चुनौती नहीं दे सकते थे। हाँ, अब सुप्रीम कोर्ट के कुछ जजमेंट आए हैं, तो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बाद दिया गया है कि हाँ, अब WaqfBoard की किसी संपत्ति पर अगर वो कहती है कि हाँ मेरा है, तो अब वो आप उस पर न्यायालय में उसे ले जा सकते हैं। और WaqfBoard के संबंधित तमाम ट्रिब्यूनल भी गठित हो गए हैं। WaqfBoard के जो आ, सरकार संशोधन लाना चाहती है उसमें सकारात्मक रूप से देखा जाए। अगर किसी तरीके का कोई आपको अपनी आपत्ति है, बीजेपी से गठित ही हो गई है, तो वो अभी कोई कानून नहीं बना, अभी तो एक प्रस्ताव चल रहा है। अगर कोई सकारात्मक कानून लाया जाता है तो ये कह करके विरोध नहीं करना चाहिए कि वो गलत है या सही है, पहले आप उसे जोन जाने समझे। हमारा कहना है कि जो WaqfBoard है वो एक्चुअल में जो दान में दी गई संपत्ति उसको देखभाल करने के लिए है। अभी उसको किसी धर्म या किसी जात में का रंग नहीं देना चाहिए। अभी तो 2013 के संशोधन के बाद WaqfBoard पास असीमित पावर है, वो किसी भी संपत्ति पर दावा कर सकता है, उसको किसी अभी कानून द्वारा चुनौती नहीं दी जा सकती है। उनकी संपत्तियों पर जो भी उनको पूर्ण अधिकार प्राप्त है, वो किसी भी प्रॉपर्टी पर जाके कोई दावा दाखिल कर सकते हैं।
नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Tv24 Network और मैं हूं आपके साथ आकांक्षा सिंह। और आज हमारे साथ बातचीत करने के लिए हमारे साथ खास मेहमान जुड़े हुए हैं, Adv Arun Kumar Shukla जी हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी जी जी, आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद कृष्ण जन्माष्टमी का। आज संजोग की बात है कि बहुत अच्छा पर्व भी है और कहते हैं कि कृष्ण एक ऐसे हमारे यहाँ भगवान के रूप में पूजे गए जिन्होंने गीता का दर्शन, प्रेम का दर्शन सब कुछ बताया। तो इसके लिए पहले पहले हम सभी लोगों को अपनी तरफ से कोट कोट कृष्ण जन्माष्टमी की शुभकामनाएं देते हैं। जी मैम, आगे बताएं।
तो आज हमारे साथ जो खास मेहमान जुड़े हुए हैं, इनसे हम बात करेंगे WaqfBoard को लेकर के। आखिर WaqfBoard है क्या, इसका अमेंडमेंट कब हुआ, क्यों बनाया गया, इसको गठित करने के पीछे के कारण क्या है, और इस समय जेपीसी में जो बवाल चल रहा है, पक्ष और विपक्ष लगातार इसका विरोध कर रहे हैं, कुछ समुदाय के लोग इसका विरोध कर रहे हैं, आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? सर से सीधा सीधा बात करेंगे। सर, पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि वक्फ है क्या?
जी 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 WaqfBoard के बारे में बता दूं, पहले पहले WaqfBoard में दो तरीकों की संपत्तियां होती हैं। WaqfBoard में मोबिल प्रॉपर्टी और इमोबिल प्रॉपर्टी, यानी WaqfBoard में चल और अचल दोनों संपत्तियां समाहित हैं। दूसरी चीज़, मुस्लिम कम्युनिटी के बारे में कुछ चीज़ बता दें। WaqfBoard धार्मिक रूप से दिए गए अनुदान कोई रख रखाव के लिए जो नियम को सब आवश्यकता अनुसार बनाने के लिए जिस संस्था का निर्माण किया गया वो WAQF BOARD है। WAQF BOARD एक्चुअल में जो दान में दी गई संपत्ति है, चाहे वो चल संपत्ति रही हो, चाहे वो अचल संपत्ति रही हो, चाहे वो मस्जिद से संबंधित प्रॉपर्टी हो या किसी के भी द्वारा, तो उसको संचालित करने के लिए, उसको गवर्न करने के लिए जो कानून की आवश्यकता रही उसे WAQF BOARD कहते हैं। WAQF BOARD का अभिप्राय केवल किसी धर्म या जात से नहीं है। WAQF BOARD ऐसा मत संस्था है जो मुस्लिम परिसंपत्तियां जो दान में प्राप्त हुई, जो, जो किसी भी व्यक्ति ने दिया हो दान में, उसके रख रखाव के लिए जिस संस्था का निर्माण किया गया उसे WAQF BOARD कहते हैं। प्रथमतः WAQF BOARD 1923 में प्रकाश में आया, उसके बाद 1954 में उसमें अमेंडमेंट हुआ, फिर उसके बाद 1995 में अमेंडमेंट हुआ, 2000, 2013 में भी अमेंडमेंट हुआ और तत्काल में सरकार उस पर कुछ संशोधन लेके आना चाहती है, वो बताना चाहते हैं। पहली चीज़ वक्फ के बारे में कुछ और बात बता दें। पहला वक्फ का जो आया था, आपने सुना होगा दिल्ली, दिल्ली सल्तनत में मोहम्मद गौरी, मोहम्मद गौरी ने प्रथम अनुदान जो दिया था वो मुल्तान में दिया था और मुल्तान में जामा मस्जिद को एक गांव मोहम्मद गौरी ने दान में दिया था। वहीं से पहली बार इतिहास में दिल्ली सल्तनत काल में वक्फ का आया प्रकाश में। तो हम कहना ये चाहते हैं कि 1923 के पहले भी दिल्ली सल्तनत में भी वक्फ का नाम था। वक्फ का मतलब हो जाता है कि धार्मिक संस्था, एक ऐसी धार्मिक संस्था जो दान में प्राप्त की हुई वस्तु का देखभाल करे। हाँ ठीक है, वो मुस्लिम से जुड़ी हुई है और इसीलिए WAQF BOARD के बारे में कुछ चीज़ें हैं। अब एक चीज़ और बताना चाहते हैं WAQF BOARD के बारे में, जैसे एक सबसे चर्चित रहा 1954 का, 1954 में। 1954 में WAQF BOARD के संबंध में बहुत सारे परिधान किए गए। एक और संशोधन आया 1984 में भी रहा, जिसके बारे में राजनीति में भी उस पर चर्चा करना बहुत ठीक नहीं है, क्यों? क्योंकि उस समय WAQF BOARD को मतलब जब प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी थे तो उन्होंने जो संपत्तियां थीं, जो लोग पाकिस्तान गए थे, वो WAQF BOARD को दे दी गई थी। 2013 के WAQF BOARD में कुछ ऐसे अधिकार आ गए जो उस पर सरकार को पुनर्विचार करना पड़ा कि वो सही है कि नहीं। अभी एक बात और बताना चाहते हैं कि WAQF BOARD में एक्चुअली में ये है क्या। WAQF BOARD में जो सरकार संशोधन लाना चाह रही है उसे सकारात्मक रूप से देखा जाए, वो उन विधवाओं के लिए, तलाकशुदा महिलाओं के लिए और ऐसी कन्याओं के लिए जिन्हें जो अनाथ हैं, जिन्हें पढ़ाई लिखाई की आवश्यकता है, तो उनको वक्फ संपत्तियों के जो लाभांश प्राप्त होते हैं, वक्फ संपत्तियों से जो आय होती है, सरकार चाहती है कि उनके खर्च के लिए, महिलाओं के लिए जो तलाकशुदा हैं, जो विधवाएं हैं, जो बच्चियां हैं, जो अनाथ हैं, उन पर खर्च किया जाए। तो मुझे लगता है इसे सकारात्मक रूप से देखना चाहिए। इस पर कोई
तो अब तक, अब तक की जो संपत्ति थी WAQF BOARD के पास, जो अब तक दान, दान प्रदान की जो संपत्ति आती थी, जो पूंजी आती थी, जो ज़मीन जायदाद आते थे, उसको कहाँ खर्च किया जाता था?
जी जी
क्योंकि बताया जाता है कि जो ये संपत्ति और जो जो ज़मीन जायदाद है, इसमें चल अचल संपत्ति और तमाम सारी चीज़ें, ये ज़्यादातर गरीबों के लिए,
अभी तक जी जी।
जो गरीब होते हैं और काफ़ी पिछड़े लोग होते हैं जिनके पास रहने खाने का ठीक नहीं होता है और तमाम लोगों को, ये उनके लिए खास तौर पर होती है।
जी जी।
तो अब तक क्या इसका उपयोग नहीं किया जा रहा था?
अभी अभी एक्चुअली में मैम सबसे बड़ी बात यह है कि हमें WaqfBoard में जो सरकार सकारात्मक ही रूप से उसे मैं देखता हूँ, जैसे उसमें भी महिलाएँ मेंबर नहीं होती थी, तो पहला ये किया गया है कि महिलाओं को भी उसमें मेंबर बनाया जाए। दूसरी चीज़ ऐसा नहीं, अभी WaqfBoard पर्टिकुलर ये चीज़ें अमेंडेड नहीं थी कि हाँ किसके ऊपर खर्च किया जाएगा, किसके ऊपर खर्च नहीं किया जाए, ऐसा नहीं। WaqfBoard के जो उनके मेंबर्स हुआ करते थे, WaqfBoard के देखभाल करने के लिए एक शब्द और बताना, जैसे मुतवल्ली कहते हैं, तो WaqfBoard की संपत्तियों को देखभाल करने के लिए जो लोग होते थे उन्हें मुतवल्ली कहते थे। मुतवल्ली अपनी इच्छा अनुसार उस प्रॉपर्टी का कैसे क्या किया जाएगा, इस पर उनका अपना विचार होता था। लेकिन सरकार अब संशोधन करके उसे एक संवैधानिक नहीं वैधानिक, संवैधानिक और वैधानिक भी क्लियर कर दूं, संवैधानिक कानून उसे कहते हैं जिसका वर्णन संविधान में हो, और आवश्यकता अनुसार कानून बना करके सरकार अगर कोई संशोधन करती तो उसे वैधानिक कहते हैं। तो उसको वैधानिक रूप से कुछ अमेंडमेंट करना चाहते हैं, जैसे मुतवल्ली के अधिकार। और एक और चीज़ है इसमें सबसे बड़ी चीज़ है पारदर्शिता लाना। इसमें जैसे कि जिलाधिकारी को भी उसमें उस कमेटी में मेंबर रखा जाए जहाँ पर ये प्रॉपर्टी हो। और दूसरी चीज़ है जो एक और चीज़ है कि पारदर्शिता का मतलब होता है सत्यापन करना। सरकार चाहती है कि तमाम ऐसी प्रॉपर्टी को लेकर WaqfBoard ने दावे किए, ठीक है, कि ये प्रॉपर्टी हमारी है, तो कोर्टों में देखा गया, न्यायालयों में बहुत ढेर सारे विवाद इस समय आ रहे हैं। WaqfBoard के लिए दो चीज़ें, धारा मतलब सेक्शन 456 जो सबसे महत्वपूर्ण थी WaqfBoard का, वो ये कहती है कि कभी भी WaqfBoard आकर के कोई दावा कर सकती है कि यह संपत्ति मेरी है। अब प्रॉब्लम यह है कि जिस जो व्यक्ति काफ़ी समय से काबिज है, जो उसको रह रहा है, उसको कोई आदमी वो प्रॉपर्टी दे के चला गया, उसे खुद को ये नहीं पता है कि वो जिस संपत्ति पर आवा आ, मतलब अधिवासित है वो उसकी संपत्ति है कि नहीं। तो जी।
यानी मैं अभी यहाँ रह रही हूँ और मेरी संपत्ति को विदाउट एनी नोटिफिकेशन WaqfBoard कब्जा कर सकता है, यहाँ आकर रह सकता है?
जी। हाँ, अगर नहीं, WaqfBoard का ये है कि अगर उसको कहीं से ऐसा जानकारी मिल जाए कि उसकी प्रॉपर्टी है, तो वहाँ दो चीज़ है। सेक्शन 4 5 6 आपके इस मतलब जो एक कहते हैं हमारे यहाँ फंडामेंटल राइट होता है कि अपॉर्चुनिटी ऑफ the hearing सबको मिलनी चाहिए। तो 4 5 6 सेक्शन में एक थोड़ी सी प्रॉब्लम जो दिखती है वो ये होती है कि बिना किसी सूचना के अगर WaqfBoard क्लेम करता है तो वो उस पर आपको कोई जरूरी नहीं कि सूचना दे, वो आकर के अपना दावा दाखिल कर सकता है कि मेरी संपत्ति है। और ये एक कानूनी, हम इसे मतलब नेचुरल जस्टिस के अगेंस्ट में मानते हैं, एटलीस्ट उसे सूचना तो मिलनी चाहिए। तो धारा चार पाँच छः, एक और चीज़ बताना चाहते हैं कि इसके अलावा जो WAQF BOARD में और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि टाइम लिमिटेशन की बात आती है, तो हमारे यहाँ पर WAQF BOARD किसी भी प्रॉपर्टी पर कोई टाइम लिमिटेशन नहीं दिया गया। वो सौ साल बाद भी आके आपके कह सकती है कि संपत्ति मेरी है। तो सरकार की मंशा ये थी कि WAQF BOARD जिस प्रॉपर्टी पर वो दावा कर रही है उसका एक सत्यापन किया जाए कि एक्चुअल में वाकई ऐसा था कि नहीं। आज आप कह दें कि हमारी ये WAQF BOARD कह दें, तो ये नहीं कह रहे कि WAQF BOARD के किसी अधिकार को सीमित नहीं किया जा रहा है। इस जो नया अध्यादेश सरकार लाना चाहती है, जो नया कानून बनाना चाहती है, उसमें वो ये नहीं कह रही कि कानून को सीमित किया जा रहा है, कानून की व्याख्या की जा रही है, कानून को परिभाषित किया जा रहा है, कानून का एक विस्तार किया जा रहा है कि कहीं ऐसा ना हो ना WAQF BOARD की प्रॉपर्टी किसी और को मिल सके और ना WAQF BOARD गलत तरीके से किसी प्रॉपर्टी पर अपना दावा दाखिल कर सके। तो सबसे मेन चीज़ है उस संपत्ति का सत्यापन भी होना चाहिए, तब WAQF BOARD अपना क्लेम दाखिल करे। अभी एक चीज़ और बड़ी ख़राब बात है, उसको मतलब अब पता नहीं कानूनी है, WAQF BOARD के दावे के अगेंस्ट में किसी न्यायालय में उसको न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। अगर WAQF BOARD ने किसी प्रॉपर्टी पर दावा कर दिया कि ये प्रॉपर्टी मेरी है, तो आप उसे किसी न्यायालय में इसके पहले चुनौती नहीं दे सकते थे। हाँ, अब सुप्रीम कोर्ट के कुछ जजमेंट आए हैं, तो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बाद दिया गया है कि हाँ, अब WAQF BOARD की किसी संपत्ति पर अगर वो कहती है कि हाँ मेरा है, तो अब वो आप उस पर न्यायालय में उसे ले जा सकते हैं। और WAQF BOARD के संबंधित तमाम ट्रिब्यूनल भी गठित हो गए हैं, जिसमें उनमें जजेस भी हो गए हैं। तो सबसे बड़ी चीज़ है कि WAQF BOARD की संपत्तियों का सत्यापन कैसे हो। तमाम ऐसे, अब जैसे सपोज करिए कि बनारस की का विवाद है, मथुरा का विवाद है, तो यहाँ सब पर भी कहीं WAQF BOARD कहता है मेरी प्रॉपर्टी है, कहीं कोई कुछ कह रहा है। तो सरकार के इस कानून लाने से एक चीज़ हो जाएगा, विवाद कम होंगे। ये नकारात्मक रूप से इसको ना देखा जाए। अगर सकारात्मक रूप से तो अब तमाम प्रॉपर्टी के विवाद वहाँ भी WAQF BOARD पर तमाम लोगों के मुकदमे चल रहे हैं, ठीक है। देखिए एक चीज़ और बताएं, WAQF BOARD के जो मेंबर होते हैं वो उनको संवैधानिक दर्जा प्राप्त है, यानी वो पब्लिक सर्वेंट कहलाते हैं। बड़ी अच्छी बात है। देखिए, तो उनको वो इंडियन पैनल कोड से कवर्ड हैं, जो पुराने कानून से है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि WAQF BOARD के जो आ, सरकार संशोधन लाना चाहती है उसमें सकारात्मक रूप से देखा जाए। अगर किसी तरीके का कोई आपको अपनी आपत्ति है, बीजेपी से गठित ही हो गई है, तो वो अभी कोई कानून नहीं बना, अभी तो एक प्रस्ताव चल रहा है। अगर कोई सकारात्मक कानून लाया जाता है तो ये कह करके विरोध नहीं करना चाहिए कि वो गलत है या सही है। पहले आप उसे जोन जाने समझे। WAQF BOARD की निश्चित रूप से संपत्तियों का मेरे हिसाब से उनके कोई अधिकार कम नहीं होंगे, उनका कोई चीज़ कम नहीं होगा। हाँ, वो परिभाषित हो जाएगा, उनका सत्यापन हो जाएगा, जो WAQF BOARD की प्रॉपर्टी उनको मिल जाएगी, जो WAQF BOARD की प्रॉपर्टी नहीं है उसका विवाद कम हो जाएगा।
विपक्ष के लोग और साथ ही साथ मुस्लिम समुदाय के लोग जो हैं, जैन समुदाय के जो लोग हैं, वो इसका विरोध कर रहे हैं।
जी। जी। जी जी।
जो संशोधन की मांग सरकार कर रही है, बात कह रही है, उसका विरोध कर रहे हैं। उन्हें ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं उनके धर्म को और उनके जो रूल्स रेगुलेशन है उसको सरकार तोड़ने की कोशिश कर रही है, या सिर्फ एक ही जो समुदाय है उसको टारगेट किया जा रहा है, उसको मुद्दा बनाया जा रहा है। तो क्या आपके हिसाब से भी ऐसा लग रहा है कि WAQF BOARD को लेकर के जिस तरीके से सरकार मांग कर रही है संशोधन की कानूनों में, वाकई एक समुदाय को टारगेट किया जा रहा है?
देखिए, WAQF BOARD के बारे में मैंने पहले आपको बताया कि WAQF BOARD एक वैधानिक संस्था के रूप में देखना चाहिए, जो धर्मार्थ के लिए जो हमें मुस्लिम समुदाय के जो उन्होंने दान दिया उसको संचालित करने के लिए एक का एक उसे कानूनी नज़र से देखा जाना चाहिए। अभी WAQF BOARD को किसी और नज़र से देखेंगे तो बहुत सारा विवाद हो जाएगा। हमारे यहाँ ऐसा कोई मैटर नहीं है। हमारा कहना है कि जो WAQF BOARD है वो एक्चुअल में जो दान में दी गई संपत्ति उसको देखभाल करने के लिए है। अभी उसको किसी धर्म या किसी जात में का रंग नहीं देना चाहिए। केवल ये देखना चाहिए कि जो कानून सरकार ला रही है वो विधि सम्मत है कि नहीं। अगर वो विधि सम्मत है तो निश्चित रूप से वो सही है। अगर उसमें कुछ ऐसे सरकार कर रही कि नहीं, किसी अधिकारों का अतिक्रमण किया जा रहा है, तो उसका उनका विरोध करना हम वाजिब मानते हैं। हर आदमी को अपने धारा, देखिए हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 27 प्राप्त है। 27 में सबको अपने चीज़ों को रख रखाव के लिए अधिकार प्राप्त है। लेकिन तब कि, कि वो ऐसा नहीं, आप अभी कानून समझ नहीं पाए, आप बच्चे से पहली बात उसका परिशीलन नहीं किए। अगर वो कानून किसी धर्म या जाति के विरोध में है तब तो आप उसका विरोध करने जाया जाए, लेकिन ये कह करके कि अभी WAQF BOARD में कोई संशोधन होने जा रहा है जिससे तमाम चीज़ें हैं, ये गलत है। पहले आप उस कानून को समझ लें। अगर लगता है वो किसी धार्मिक भावना को ठेस पहुंचा रहा है, देखिए WAQF BOARD मेरे अकॉर्डिंग एक संपत्ति से संबंधित बात है, उसका संबंध किसी धर्म या जात से बिल्कुल नहीं है। क्यों? क्योंकि WAQF BOARD उस धार्मिक समुदाय के संपत्ति के रख रखाव करने के लिए, उसे देखभाल करने के लिए जो कानून का आवश्यकता समय समय पर पड़े उसको बनाने के लिए सरकार को भी मतलब सलाह देने के लिए WAQF BOARD हो, क्योंकि WAQF BOARD सेंट्रल में भी है, स्टेट में भी है। तो मेरा कहना है कि WAQF BOARD अभी एडवाइजरी के रूप में भी काम करता है, तो उसको अभी इस रूप में नहीं देखना चाहिए। अगर वास्तव में उनकी किसी धार्मिक भावना का ठेस पहुंचता है तो उन्हें विरोध करने का पूरा अधिकार है, लेकिन अभी वो कानूनी पहलू तक ही है, अभी ऐसा कुछ नहीं। हमें जहाँ तक अभी तक जानकारी उसमें कोई धार्मिक भावना जैसी कोई बात नहीं है, चाहे वो जैन हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे किसी कम्युनिटी, उनके किसी धार्मिक भावना का ठेस नहीं है। ये प्योरली संपत्ति के रख रखाव के लिए जो दान में दी गई है उनका है। और स्वाभाविक है कि हमारे देश में बहुत सारी प्रॉब्लम है, बहुत सारे लोग पावर्टी लाइन के नीचे हैं। अगर WAQF BOARD से किसी भी समुदाय के किसी भी लोगों का कल्याण किया जाए, महिलाओं को, तलाकशुदा महिलाएं हैं, विधवाएं हैं या कोई भी हैं, अगर सरकार चाहती है कि उसके लाभ से उनका भी कल्याण हो तो इससे राष्ट्रहित की बात है, इसमें कोई जाति और धर्म जैसी कोई बात मुझे नहीं दिखती है। हाँ, अगर निश्चित रूप से कोई धार्मिक भावना को ठेस पहुंचे तो उन्हें पूरा अधिकार है कि वो सरकार के सामने अपना पक्ष रखें कि आप हमारे धार्मिक भावना का ठेस क्यों पहुंचा रहे हैं। लेकिन अभी जो WAQF BOARD में संशोधन है वो सिर्फ कानूनी पहलू तक, वो विधि तक ही है, कोई धार्मिक जैसी चीज़ हमें नहीं दिखी। इसलिए मेरा मत है कि अभी उसमें जितने संशोधन के लिए रा-, राया जा रहा है, जैसे सत्यापन की बात है, उसमें महिलाओं को मेंबर बनाने की बात है, उसमें विधवाओं को, तलाकशुदा महिलाओं को, अनाथों को, उस जो WAQF BOARD के आ, आय है उससे उनके कल्याण की बात है, तो ये तो मैं अच्छा मानता हूँ। इससे एक राष्ट्रहित होगा, एक समाज का कल्याण होगा, तमाम ऐसे लोग हैं जिन्हें सहायता की ज़रूरत है, उनको दी जाए।
तो कहीं ना कहीं हमारे देश को आगे बढ़ने का अवसर भी मिलेगा।
हाँ बिल्कुल, वो राष्ट्रहित का मुद्दा है और इसे लोगों को आगे बढ़कर, हाँ अगर उनमें किसी धार्मिक भावना को ठेस पहुंचाया जाए तो निश्चित रूप से उनका विरोध करने का उन्हें पूरा अधिकार है। उसमें मैं इस विषय में कह रहा हूँ कि, लेकिन ऐसा कुछ अभी मुझे नहीं दिखा।
जैसा कि आप भी बताया कि 2013 से एक पावर मिल चुकी है WAQF BOARD को, काफ़ी अपने आप में स्ट्रांग बन चुका है।
जी जी जी
आ, मैं अब आपसे जानना चाहूँगी कि इस समय की अगर पावर की बात की जाए WAQF BOARD की, क्या कुछ पावर है WAQF BOARD के पास इस समय, मौजूदा समय में?
जी जी। अभी तो 2013 के संशोधन के बाद WAQF BOARD पास असीमित पावर है, वो किसी भी संपत्ति पर दावा कर सकता है, उसको किसी अभी कानून द्वारा चुनौती नहीं दी जा सकती है। उनकी संपत्तियों पर जो भी उनको पूर्ण अधिकार प्राप्त है वो किसी भी प्रॉपर्टी पर जाके कोई दावा दाखिल कर सकते हैं। तो अभी तो उनके पास में बहुत सारे असीमित अधिकार हैं और उनके उस अधिकारों के अतिक्रमण के बारे में नहीं कह रहा हूँ कि WAQF BOARD के पास अधिकार नहीं होना चाहिए। देखिए, अधिकार दो होते हैं, सकारात्मक अधिकार और नकारात्मक अधिकार। अगर हम किसी अधिकार का उपयोग किसी के कल्याण के लिए करें तो उसे उसे पॉजिटिव राइट कहते हैं, और अगर किसी राइट को आप निगेटिव रूप में देखते हैं, आपको अधिकार दे दिया, ऐसे हिटलर भी था, हिटलर के पास बहुत अधिकार था, लेकिन उसने कहते हैं कि लाखों लोगों का कत्लेआम करा दिया। तो ऐसे अधिकार का क्या मतलब है जो समाज का कल्याण ना कर सके और राष्ट्र का कल्याण ना कर सके, एक परिवार का कल्याण ना कर सके। तो अधिकार अगर सकारात्मक है और कहते हैं कि विवेकवान है, विवेकवान है, ज्ञानवान है, प्रज्ञावान है, वो बुद्धिशीलता से कवर्ड है, तो निश्चित रूप से मैं मानता हूं अधिकारों के बारे में अगर उनके पास अधिकार है, अधिकारों का सदुपयोग किया जाएगा तो हमेशा वो मानव कल्याण में ही आएगा। तो अधिकार स्वयं में गलत नहीं होता, चाहे वो WAQF BOARD का हो, चाहे वो ट्रस्ट का हो। हमें इम्प्लीमेंटेशन की बात आती है कि वो अधिकार दिया किसे गया।
आपको एक अधिक एक एक व्यक्ति को परमाणु बम दे दिया जाए तो हो सकता है उसका दुरुपयोग भी करे। एक व्यक्ति को परमाणु बम, परमाणु अगर ऊर्जा उसे मिल गया तो बिजली बनाने के भी उपयोग में काम कर सकता है। तो अधिकार अगर सकारात्मक है, ऐसे व्यक्ति के हाथ में है, तो निश्चित रूप से वो मानव कल्याण में ही लगेगा। और यदि वो अधिकार नकारात्मक व्यक्ति के बीच में चला गया तो अधिकार नकारात्मक हो जाएगा। तो हम कभी नहीं कहते कि WAQF BOARD के पास अधिकार नहीं होना चाहिए, सारे अधिकार होने चाहिए, लेकिन उन अधिकारों का किसके लिए इस्तेमाल होना है, किसके लिए होना है, कब होना है, कैसे होना है, अगर उसके लिए एक कानून बन जाएगा तो भविष्य में किसी विवाद की कोई आवश्यकता नहीं होगी। जैसे उनकी प्रॉपर्टी इस जेपीसी में सबसे मेन चीज़ है जो डीएम उसका मेंबर हो, भौतिक सत्यापन की बात हुई है कि अगर कोई प्रॉपर्टी वह कहती है मेरी है या कोई और दूसरा कहता है मेरा है, तो उसमें सत्यापन की बात है। सत्यापन मानी वेरिफिकेशन। जैसे हमारे पास खसरा खतौनी होता है, कोई किसी प्रॉपर्टी पे आता है, आप कैसे दावा दाखिल करते हैं कि ये प्रॉपर्टी मेरी है, तो आप यही तो कहते हैं कि मेरे पास देखिए खसरा है, खतौनी है, कोई प्रॉपर्टी है। तो ऐसे ही एक ऐसा कानून होना चाहिए असीमित और निरंकुश अगर कोई अधिकार किसी को मिल जाए तो it may be कि वो उसका दुरुपयोग कर सकता है। तो हाँ, जो सत्यापन की बात आई कि कोई भी प्रॉपर्टी अगर WAQF BOARD की प्रॉपर्टी तो निसंदेह सरकार को उसे दे देनी चाहिए। अब कहीं गलत दावे किसी ने द्वारा कर रखा है, कभी तमाम लोगों को प्रकाश में आए कि WAQF BOARD की संपत्ति पर ही दा, दावा करके उस पर कब्जा करके बैठे हुए हैं, ये भी गलत है। या WAQF BOARD किसी WAQF BOARD के बिहाफ पर तमाम लोग मुकदमे लड़ रहे हैं जो आपकी नहीं है, वो भी गलत है। तो अगर उस प्रॉपर्टी का सत्यापन हो जाए, यानी दोनों पक्ष अपना पेपर दिखाएं कि हाँ ये मेरा है, तो जिसका है उसको दे दिया जाए। तो सत्यापन का मतलब जो कानून सबसे बड़ा जेपीसी में उस संपत्ति के सत्यापन की बात हो रही है कि जो भी प्रॉपर्टी WAQF BOARD की हो या WAQF BOARD पर कोई दावा करे उसका सत्यापन अनिवार्य हो, हो जाए, तो वो एक बहुत अच्छी है, उसे पॉजिटिव रूप से देखें। क्यों? क्योंकि हाँ
साफ साफ ये कहा जा सकता है कि इंसाफ की लड़ाई है।
हाँ, इंसाफ की लड़ाई के नहीं, उसको सत्यापन, सत्यापन मतलब होता है वेरिफिकेशन। जैसे आपका घर है, आपसे कहा गया कि आप बताइए कि ये किसका घर है, तो आप कहते हैं देखिए मेरे पास रजिस्ट्री है, देखिए मेरे पास ये पेपर है। आप मौखिक रूप से वर्बली हमारे यहाँ पे कहते हैं कि जो है law is reason infected by desire, विधि जो होता है वो इच्छा से मुक्त विवेक है। अपनी इच्छा से कोई कानून का निर्माण नहीं हो सकते। आपसे कहा गया कि ये घर मेरा है, तो आपसे कहेंगे कि भाई आप खसरा खतौनी रजिस्ट्री कुछ दिखाएं। तो इस तरीके के जो विवाद सामने आ रहे हैं कि कहीं WAQF BOARD लड़ रहा है, कहीं दूसरे पक्ष के लोग लड़ रहे हैं, वो कहीं वो कहता है मेरा है, कहीं वो कहते हैं, तो इस तरीके के जो समस्याएं हैं जो न्यायालयों में विचाराधीन मैटर है, ये सब का क्लियरेंस हो जाएगा। हाँ भाई ठीक है, एक रिपोर्ट आ गई। अब ऐसे मौखिक रूप से जो कहा जाता है वो सही में नहीं मानता।
अगर वक्फ वक्फ की बात कर ली जाए, जो जेपीसी में संशोधन की मांग कही, बात कही जा रही है और इसको गठित भी किया जा रहा है, अ, सरकार अपने तरफ से कोशिश कर रही है परिवर्तन लाने की, कानून में संशोधन करने की।
जी जी।
तमाम जो लोग हैं वो इसका विरोध कर रहे हैं। मैंने इससे पहले भी आपसे बात की इस पर कि लोग इस पर विरोध कर रहे हैं।
जी।
क्या संदेश देना चाहेंगे और जो सरकार परिवर्तन के, जिस परिवर्तन की मांग कर रही है, जिस कानून की बात बात कर रही है, साफ तौर पर आपने बता दिया कि महिलाओं को लेकर, तलाकशुदा महिलाएं, गरीबों और तमाम लोगों के लिए ये साफ तौर पर लागू की जा रही है, इसमें परिवर्तन की मांग की जा रही है।
जी, जी। जी।
लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो इस को जाति धर्म को लेकर के कि हमारे एक पर्टिकुलर एक जाति समुदाय को ठेस पहुंचाने का काम है, हमारे जो islam है और हमारे जो रूल्स रेगुलेशन है उसमें कहीं ना कहीं बदलाव लाने की सरकार कोशिश कर रही है और हमारे धर्म के साथ खिलवाड़ कर रही है। क्या संदेश देना चाहेंगे उनको और क्या समझाना चाहेंगे?
देखिए मैम, धर्म हमेशा मानव कल्याण की बात कहता है। हमें भूख लगती है, हमें प्यास होती है, हमें कहते हैं रोटी, कपड़ा और मकान, स्वास्थ्य, शिक्षा और विज्ञान, ये चार मूलभूत आवश्यकताएं हैं हर व्यक्ति की। और हर धर्म आप पढ़ेंगे, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई, सब मिलकर के मानव कल्याण की बात करते हैं, राष्ट्र कल्याण की बात करते हैं, व्यक्ति के कल्याण की बात करते हैं। तो अगर किसी चीज़ में कोई सकारात्मक चीज़ छुपी हुई है तो मुझे लगता है चाहे वो किसी भी जात के हों, किसी भी धर्म के हों, मानव कल्याण से बढ़कर कोई कल्याण नहीं है, राष्ट्र से बढ़कर कोई राष्ट्र, कोई और मुद्दा नहीं हो सकता। तो मानव कल्याण और राष्ट्र हित, मैं फिर कहता हूँ, रोटी, कपड़ा और मकान, स्वास्थ्य, शिक्षा और विज्ञान, चार ये छह मूलभूत व्यक्ति की आवश्यकताएं होती हैं और हर धर्म के लोग, हर जात के लोगों को इसकी आवश्यकता है। अब अगर हम अपनी किसी कर्म द्वारा, किसी कानून द्वारा, किसी भी द्वारा किसी का भी कल्याण कर सकते, करना चाहिए। और विरोध सिर्फ इसलिए विरोध नहीं होना चाहिए कि हम बैठ जाएं कि हमें विरोध करना है। हमेशा विरोध का मतलब होता है कि अगर लगता है कि कोई हमारे संविधान के विरुद्ध है, कोई हमारे अधिकार के विरुद्ध है, कोई हमारे धर्म के विरुद्ध एक्चुअल में कोई बात कही जा रही है, तो निश्चित रूप से आप उसे मुद्दा बनाएं, उसे सरकार के सामने ले जाएं और अपना पक्ष रखें कि आप ये गलत कर रहे हैं। लेकिन सिर्फ विरोध इसलिए किया जाए कि विरोध किया जा रहा है, तो अब हमको ये कहने में कोई भी बात नहीं है कि हम अपने मुद्दे को बिना समझे कह रहे हैं। अगर कोई सुधार सकारात्मक है तो उसे सबको स्वागत करना चाहिए, जो राष्ट्र हित में हो, जो मानव हित में हो, जो मानव कल्याण में हो, ठीक है। और धर्म तो बहुत बड़ी चीज़ होती है, धर्म एक आस्था का विषय है, एक मानवता का विषय। कोई ऐसा धर्म नहीं जो हमें ये न सिखाता हो कि आप लोगों की भलाई न करें, चाहे वो हो। हाँ, निश्चित रूप से लोगों की सोच अलग-अलग हो सकती है, लेकिन हमारी सोच से कोई राष्ट्रधारा नहीं बनती, कोई विचारधारा नहीं बनती। एक सत्य है जिसका अनुकरण करने से ही सबका कल्याण होगा। तो मेरा अपना मानना ये है कि अगर कोई चीज़ गलत हो रही हो तो आपको पूर्ण अधिकार है उसका विरोध करें, लेकिन विरोध के लिए विरोध ना करें, सकारात्मक विरोध करें। अगर लगता है कि किसी की धार्मिक भावना का ठेस पहुंचता है तो उसके लिए न्यायालय बना, न्यायालय में जा सकते हैं। हर कानून को न्यायालय को है, कहते हैं कि law the India have been adopted the supremacy of the constitution not the parliament.
इसे फिर रिपीट कर दूं कि India have been adopted the supremacy of the constitution not the parliament, यानी हमारे यहाँ पे संविधान सर्वोच्च है, संसद नहीं। इसी में सारा उत्तर आपको मिल जाएगा। यदि सरकार कोई भी गलत कानून बना रही है जो संविधान सम्मत नहीं है, तो हर व्यक्ति को, हर जात के, हर धर्म को अधिकार है कि वो न्यायालय में जाकर के उसको परिवर्तित करवा सकता है। तो जब भारत में संविधान सर्वोच्च है तो किसी को डरने की आवश्यकता नहीं है। अगर संसद कोई ऐसा कानून बना देती है, सरकार कोई ऐसा कानून बना देती है जो विधि सम्मत नहीं है, जो किसी धर्म जात के विरुद्ध है, क्योंकि हमारे मौलिक अधिकारों में सभी को संरक्षण है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, चाहे जैनी हो, तो वो मूलाधिकार है वो सरकार का। अगर आप सुप्रीम कोर्ट में भी चले जाएंगे, इवन तो हाई कोर्ट में भी जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट में, तो हर कोर्ट को हमारे मौलिक अधिकारों का कहीं से भी हनन होगा तो उसे संरक्षित करने का पूर्ण अधिकार प्राप्त है। तो जिस देश में संविधान सर्वोच्च है वहाँ किसी को इस बात का डर नहीं होना चाहिए कि सरकार कोई ऐसा कानून बना देगी जो संविधान के विरुद्ध हो। तो आपका अधिकार सर्वदा सर्वाधिकार सुरक्षित है। आप न्यायालय में जा सकते हैं, वहाँ परिवर्तनीयशील है, वहाँ पर आप उस चीज़ को लागू करवा सकते हैं कि ये गलत कानून बन गया या कोई चीज़ गलत है तो उसको अल्ट्रा वायरस डिक्लेयर करवा सकते हैं, स्ट्रक डाउन करवा सकते हैं, उसका आप और भी जितने भी रास्ते हैं आप अपना सकते हैं। तो विरोध का कारण ये नहीं होना चाहिए कि हमें विरोध करना है। सकारात्मक विरोध अच्छी बात है, नकारात्मक विरोध अच्छी बात मैं नहीं मानता। ना वो संविधान सम्मत है और ना वो समाज सम्मत है और ना परिवार सम्मत है। अब हम ये मान लें कि आप विपक्ष में हैं या पक्ष में हैं, तो हमेशा पक्ष का काम होता है। हमारे यहाँ पे आपने देखा हो सप्तांश सिद्धांत हुआ करता था। कौटिल्य ने अर्थशास्त्र में पहली बार राज्य के सप्तांश सिद्धांत है। तो हमारे यहाँ आपने देखा होगा कि सरकार ने, सरकार का भी काम ये नहीं होता है कि बिना लोगों के सुने समझे, बिना लोगों के जनमानस की भावना को समझे कोई कानून सब पर थोप दे। देखिए, कानून का हम उसी कानून का समादर करते हैं जहाँ पर सबका मतलब एक जनमानस का भावना हो। कोई ऐसा कानून बना दे जो जनमानस ना स्वीकार करे तो फिर उसका विरोधी होता है। तो सरकार का काम यह है कि वो जनमानस की भावनाओं को समझे और उसके अकॉर्डिंग सुधार करे। और विपक्ष का काम ये होता है कि अगर कोई सकारात्मक सुधार है तो उसे सरकार को सपोर्ट भी करना चाहिए। ये कहकर आप न बढ़ जाइए कि मैं विपक्ष में हूँ तो फिर मैं उसका विरोध ही करूँ। तो सरकार का काम है जनमानस की भावनाओं का, फिर उस जनमानस में सभी आते हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई। जन भावनाओं को, धार्मिक भावनाओं का समादर करते हुए ही कोई कानून बनाया जाए और उसमें पक्ष विपक्ष दोनों का सहयोग लिया जाए। ये मेरा भी मत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्ते।
तो देखिए, आप थे हमारे साथ Advocate Arun Kumar Shukla जी, जिन्होंने तमाम मुद्दों पर बात की और साथ ही साथ इन्होंने ये भी बताया कि आखिर वक्फ है क्या, जिसको लेकर तमाम लोग जाति विशेष, एक सिर्फ एक जाति विशेष, एक जाति समुदाय को लेकर सवाल खड़े कर रहे थे और उनकी मेंटालिटी को कहीं ना कहीं डाइवर्ट करने की कोशिश कर रहे थे कि एक ये WaqfBoard जो है ये एक पर्टिकुलर जाति विशेष को लेकर के सवाल खड़े करता है और इनके जो धर्म है उसमें परिवर्तन, इनके islam में परिवर्तन लाने की मांग करता है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है और वक्फ एक जो है वो कहीं ना कहीं एक संपत्ति की रखरखाव करने के लिए इस बोर्ड को बनाया गया है और इस संपत्ति का सही इस्तेमाल हो इसलिए सरकार जो है कानून में संशोधन करने की मांग कर रही है।
सही लोगों तक लाभ पहुंचे।
अब इस खबर पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी तमाम खबरें आप तक लाते रहेंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ Tv24 Network के साथ।